है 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 नोइ दोस्तों आज आप लोग पढ़ाएंगे इस टील कॉल sekarang ड्रॉइंग में कि इस्टी रोन है उसका कैसे हम बनाएंगे ड्रॉइंग कैसे बनाएंगे जिसे हमें पूरी तरह से पूरा नमर मिले तो उसके लिए हम बताते हैं इस प्रॉपर स्केल लेनी है है और कैसे बनानी है वो सारी चीज़ हम बता देंगे पहला देखते हैं आपर कैसा दिए नेक्स्ट देखते हैं कैसा है कुस्ट्ट हमारा दिया हुआ कि कि एक आएस एच भी है 300 mm 300 at the rate 61.8 Newton पर मीटर के हिसाब से दिया हुआ इसका है यह क्या हुआ यह वेट हो गया है इसका दिया हुआ है नेक्स्ट है बेस प्लेट बेस प्लेट का दिया हुआ कि कितना रखना है बेस प्लेट की साइज क्या है चैसाफ पचास गुड़े शैसाफ इसको बोलेंगे क्लिट एंगल वह था यह से 100 x 100 x 12 mm दिया हुआ है नेक्स बात करते हैं बोल्ट बोल्ट कौन सा बोल्ट जो बेस प्लेट को कनेक्ट करने के लिए हमने बोल्ट का यूज किया हुआ उसकी साइज दे रखी 18 mm यहां 5 का मतलब हुआ को इसका डायमेटर दिव इसका लेंथ दे रखा है 200 mm है अब बनाना क्या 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 फरंट बीव बुनानी है मैं अप्रन फ्रांट विए उपर से देखा कैसा दिक रहा हूं क्विश्चन में पहले ही रिखा होगा कि जो भी डेटा नहीं दिया हुआ है उस चीज को आप लोग कर सकते हैं तो अब जो डेटा नहीं दिया हुआ करते हैं हमें क्या चाहिए होगा के तो आई अच्छ भी 300 चाहिए ना तो हमें जाना होगा स्टील टेबल में स्टील टेबल वहां से हम निकालेंगे हमारा देखेंगे इसके लिए दो है एक और है तो हमें तो आप दे रहा है तो नहीं तो नीचे रख दिया कंक्रीट ब्लॉक भी यूज करेंगे उसकी पता होनी चीए तो उसके लिए क्या करना हमें कर लेंगे कि डेटा जो में रिक्वार्ड होगी एजुम कर लेंगे देखो साइज के आजू करेंगे यहां पर बेस प्लेट का दिया चासर पचार तो इसकी साइज चलो हम थाउजन एम्म ले ले लिया और उसका थिकनेश भी तो होना चाहिए कंक्रीट ब्लॉक का कुछ न सब्सक्राइब कर लिया और इसको एक बॉक्स में बना के छोड़ देनी है एक बॉक्स में छोड़नी है ट्राइंग सीट पर ही ताकि वहां पर आसाने से जो भी एक्जामनर होगा वह चेक कर ले सई से नेक्ट बात करते हैं अब बनाने वाले पर बाते हैं कि कैसे हमाना कंक्रीट ब्लॉक है जो बलू लाइन से हमारा क्या है बेस प्लेट है अब जो ब्लैक लाइन से है इधर अंदर वह हमारा आई를 इस प्लेट क्लीट यहां पर अब चलो हाते हैं कैसे बनाएंग वह चीज़ देखते हैं कि इसको बनाने स्पहले आई सेक्षन का क्या फ्लेंज क्लाब क्या वेव होता है बहुत लोगों को कंफूजन होता कि सब्सक्राइब कौन सा होता है तो यह आई सेक्षन मैंने बनाए हुआ यहां पे छोटा सा इसमें देखो यह बीच वाले चीज होती वह होती है और ऊपर व आहला हमें ऊपर से दिखने मला वह मां इसकी साइन है 100 mm हेंड़ीट ईसके बाद क्या दिखने वाला बेस प्लेट बैस दिखने वाला है जो स्टील का होगा हुआ है उसकी छे संव पचास हैं गुडे छे संवाच हम बुड़े 32 यह लंबाई चोड़ा हो गया यह 32 में क्या हुआ उसका थिकने से अब वह बना दिया हमने नेक्स बात करते हैं इसको इन सब को बनाने से पहले एक आप लोगों का आइडिया दे दू कि आप लोग सोचेंगे सर कितना इधर से छोड़ू कितना इधर शोड़ू उ चारो कानर को क्रास करके बना देंगे अब यहां पर गया कितना हुआ 325 यहां से 325 इधर मेजरमेंट कर लिया ऐसे ही ऊपर 325 इदर 325 इधर तो यह हमारा बन गया बेस प्लेट आएसी सारी मेजर्मेट इसी क्रास वाले के पास से लेनी है हमें तब हमें आप अच्छे से बना भी पाएंगे अगर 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 हमने क्रास नहीं किया ऐसे बनाएंगे तो हो सकता यह नीचे बन जाए हो सकता है फोड़ी सी जगा बचे और यहां ज्यादा चुड़ जाए तो बार-बार आप लोग मिटार मिटार के बनाते रहोगे उतना टाइम होता ने एक जाम में तो इसले पहला क्या करना है एक हलकी सी क्रास लाइन दिखानी है उसी के हल्प से बनानी ह क्रास लाइन इतना भी डार्क मत का देना कि पूरे सीट पर क्रास लाइन दिखने लगे वह बस अपने सब्सक्राइब के लिए कि बाकी बाद में आप लोग मिटा भी सकते हो कोई दिक्कत दिए नेक्स अब आई सेक्षन पहला उपर देखेंगा तो पहली बात इसका बिर् आप यहां से यहां से यहां से लेकर यहां तक का होगा यह कितना 300 है आप यह साइज दे रखा में 300 अब 300 मम आप लोग चाहाँ तो अपने सब्लियत के लिए वन इंश्यू टेन का सकते हैं एक समंदित 10 का वन इंटेन लिख सकते हैं उसके हेल्प से बना लेंगे नेक्स्ट अब देखो इसका वेख का डेवत भी कुछ वागा बेश्युक् Julia अग्तिकनेस से 7.6 M 7.6 Mн बना दियाा इसको अब देप्त कुछ और रेंट करना इस में चरम पैंडाइन ड्राइन पड़ेगी हलकी इस दो पर ओकाइज सब्स पतिस नीचे वह कितना हो गया ADUSO W. हो गया अब उसी को लाइन ड्राव करेंगे और इसका थिकनेश दिखा देंगे वेब का थिकनेश का थिकनेश कितना है 10.6 mm वेब का थिकनेश कितना है है six five seven six seven six seven seven sorry next ने अब यह तो हो गया उसके बाद ऐसा तो है ने कॉलम को बस ऐसी खड़ा कर दिया यह जुडा रहे गाएगा अब इसको जोडने के लिए भाई यहां तो जूगाड को करने के लिए क्या करना पड़ता है गसट प्लेट को क्या करूँगा इस प्लेट को क्या क कर दूँगा ठीक है आगे पड़ते हैं पहला काम क्या करना हमें गजट प्लेट का यूज इसलिए करना ताकि जो हमारा यह सेक्षन है डारेक्ट वह हमारा बेस प्लेट के साथ कनेक्ट नहीं तो फिर फेल होने चांसे ज्यादा हो जाता है तो थोड़ा इस्ट्रेंथ उसकी बढ़ जाएगी बेरिंग कपेसिटी भी बढ़ जाएगी बसे अब बात करते हैं गजट प्लेट हमने यूज कर लिया अब यह रेड कलर वाले जो दीख रहा हूं हमारा क्या है जैसा यह साइच का मैं बता रहा हूं सेम वैसे दूसरे साइट का भी बनने वाला है तो ऐसे बनानी है ने गजट प्लेट हमने लगा दिया क्या करना आप चाहो तो इसके बराबर भी कर सकते हो इसके चोड़ाइब फ्लैंज का बीड़े सकते हो इसमें कोई भी रिस्ट्रेक्शन नहीं है अब इतना भी मत करना कि ज्यादा बेकार लगने लगे रियल में होना कि इतना है यह जो हमारा कॉलम हो गया उससे एक सेंटीमेटर या दो सेंटीमेटर यह फिर मैक्सिमम एक इंची तक बाहर निकला होना चीया ज्यादा नहीं निकला होना च्यги है रियल लाइप में अब उसके बात क्या करना यहमारा गुसर्ट प्लेट सब्सक्रांट आंगल क्या है हमारा इंगल को अगर मैं बोलों कि यहां से देखो सामनी से यहां से ़्छए makeup कि ङाँ दिखने वाला है इसकी पुरी लेन्थ दिखेगी में इसकी पूरी लेन्थे दिखने वाली है अप Mach Of यहां प2 पर दिखने वाले पallahi करीन तो किया दिखने वाला है प्लस इस पुरा व्रत दिखने वाला तो वहीं चीजा यहां पर देखो इधर साइट देख को तो देखो जो चैसी का करूब यह लागा ए्खने आगी스럽नी मैं यह भी देप्थ और उसके बाद क्या यह दिखनी वाली स्की पूरी लेंथ दिखनी वाली है उपर से यह वाली क्या होगी यह उसकी किया मिला दिया ओर ये जो इधार होल करा हुआ है यह चीज क्या हुआ हूआ हुआ है यह चीजί हँमारा हुआ कि हम जो हमारा हैं अगल उसको अमने बेस प्लेट के साथ कनेट करने से ही तो हमारा काम नहीं हो जाएंग corre कसकर सब्क्राइब तो उसकी लिए क्या करूँगा इसमें さय धश काफी होता है तो पाइडा यह होता है गर फ्यूचर में अगर luce होता है अम और मळूसरे पाइब इसको रिप्लेस करना काफी हो जाता है उसलिए इसका यूजका ज्यादा होता है नेक्स्ट बात करते हैं कि चलो अब यहां तामने रिवेटिंग लगा कि इसको कनेट कर दिया टाइट कर दिया अब हमारा जो कॉलम था वह इस्टेबल हो गया अब भाईया वह अराम से खड़ा रहा गया यह देखो यह हमने क्या किया यह चीजी हमारी उंगलिया दो है यह सम सब्सक्राइब करने के लिए वेव के साथ भी करा तो देखो ऐसी सेम यहां वाला भी है टॉप से दिखने वाला थिकने दिखने वाला उसका वही चीज है सेम प्रोसेस है बस इसको घुमा के साथ कर दिया अब बेव के साथ भी जोड दिया यहां पर हमने दिखा दिया क्या बोल्ट कैसा कैसा connection वह चीज दिखा दिया अब इस बोल्ट को वेब के साथ भी तो connect करना पड़ेगा ना वेब के साथ अपलोस दूसरे साथ वाला जो एंगल जुड़ा हुआ उसको भी तो इसको भी होल करके डॉट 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 इसलिए दिखाया हूं क्योंकि टॉ करते हैं कि अंदर ऐसा हो सकता है उसको कैसा दिखाना आ दिखाना है डॉट जो दिखाना इसलिए इसको डॉट करके दिखाया हूंँ आप लोग भी ऐसे दिखाऊगा बोल्ट करना अब इतना तो टॉप ब्यूव हो गया तो आप लोग को समझ में आ गया अच्छे से मुष ब्लोग बनानी है concrete block और उसमें cross line बना देनी है ये चीज़े हमें clear होनी चाहिए next बात करते हैं ये तो हो गया हमारा top view बात करते हम किसका front view का बात करते हम फ्रंट ब्यू अब ये वाली जो हमारा है ये वाला हो गया हमारा front view कि एक चीज और यह चीजे मैं सारी कैप्टल इसमाल लेटर में लिखनी है उसको लिखनी है कैप्टल लेटर में जैसे फ्रॉंट लिखिया तो इसको कैसे लिखना है एफ लिखना है और लिखना है लिखना है लिखना है इस तरह से फ्रॉंट इसको लिखना है कैप्टल लेट ऺलागना उसको मिली मीटर लिखना या फिर ऐसे ही पूरा बना दो कहीं कुछ मत लिख को सबका साइच बस लिख दो और सकतर लाश्ट में क्या यह लिख देना कि सי कि ऑ स्वज डामेंशन इन मृ मिली मेटर कि सब ली मिली मेर में धूय किस में होगा प्रोट स कर देने हैं नी नीचे ने अचे बनानी है यही समय यह लाइन यह लाइन यह सब प्रेट्शन लाइन ड्राकर नी इससे क्या होगा बहुत जल्दी बन जाएगा इजी पड़ यहाँ लाइन है यह लाइन है क्या किया चान्स कि ब्लॉग बना दिया ठीक है होगा नेक्स्ट बात करते हैं बेस क्लेट वाली तो दूसरी वाली लाइन जो आई प् 32 mm था उसके scale के साफ से इसको बना देंगे 32 mm आगे ये महारा है कि अब हमें क्या करना है से कि लांन आए human भी लाइन करेंगे यह आ गया कि आगए पत्योय अब इसके हल्प से यह यह फाइदा होगा चेहाँ फैदा हम्हेड़ नहीं यहां से तुरंत बनाने में बागी बनाने में बहुत कम का टाइम लगने वाला है यहां से सीधे लाइन खिचनी और सब कुछ आ जाएगा प्रिफित नहीं चलो भी दिए अब देखो बात करते कनेक्शन की इसको एंगल दिखा दिया दब क्यानी क्या किया इसको एंगल या अगलgili से प्रहें होगा है यह इसे दिखा दिया देखोएगर में क्या हूं आप इसको एंगली है पॉड़ा ऊथ chaîne कि भी लाइन ड्रा करोंगे ना यह वाली लैन भी ड्रा करोंगे जो हमारा में इस तो अधु बलेट उसक ब्लेट ऊपर जाएक चाहता थो देप्स ब्लेट कर दोंकिन जादा उपहों को मैं धिकतों क्या삶ायए जूर्ण ब्रॉब्लम होने लगेगी बढ़ा रखना है अब इसको चाहो तो थोड़ा से ऊपर रख देना कोई दिक्क वह नहीं है किनी हमें कितना ही बढ़ा रखना है हो सकता है कभी-कभी इसको कॉबर प्लेट करूज में यूज कर ले तो वह अलग बात है तो इसको इतना रखना थोड़ा से बढ़ा के और यहां पर हमारा जो कॉलम हमारा सामने से देखने से लगाइज इसे जादा भी हाइट हो सकती है यह आइससे लिए यह होता है वह यह नहीं हो गया और यह मारा पूरी कॉलम सामने से देखने पर कैसा लगने वाला वह चीज़ हो गया अब नेक्ष्ट करते हैं इसको कनेक्ट करने ठीक वहीं से ही दिखाना है अगर आगे पीछे करेंगे मेरे लिए टफ हो जागा नंबर भी नहीं मिलने वाला है उसी के लाइन पर तभी नंबर सही मिलेगा क्योंकि इसके लिए बार लेनी है एक ड्राइंग बनाने के लिए इसके लेखी होगा चेंज नहीं करना अलग एक लाइन में बना रहे तो एक लाइन है पर होगा जैसी इधर करा है अब ऐसी जैसा इधर आएक जैसा इधर का यह से मिधर होने वाला है अब बात करते हैं कि अब देखो अब देखना में सामने से यह चीज और यह फ्रंट भी हो गया यह टाउप भी हो गया एक लिखा हुआ है अब सामने से देखेंगे तो क्या देखने वाला इसका पूरा लेंध और थिकनेस वही है नीचे थिकनेस दिखेगा वही चीज आया नीचे इसकी तिकनेस दिख रहे ही कि जो मारा एंगल यूच किया उसी के साथ हमारा बेस प्लेट कनेक्ट होगा जैसे यहां पर होल करा हुआ है इसका मतलई बेस प्लेट के साथ क्या है connected है वैसे इसको भी कर दिया next अब हमारा यह हमारा उपर जो बीर्ट बचा यह लेंथ वाली जो यह लेंग का लेंथ वाला उसके लिए कितना होना यह हो गया अब यह चीज़ें दिखाया हुआ ज़रूरी नहीं है हो सकता एक लाइन दिखा दो आप लोग जगह कम हैं तो मैंने क्या कि आप लोगों को समझ कड़ेगा जोड़ना पड़ेगा तो कहां जोड़ना ऊसको इसको जोड़ना है तो कुछ कोषक को आर्रेजमेंट करना पड़ेगा तो उसके लिए क्याकिया मैंने यहाँ पर कुंशन में डे रखा है कि बॉल्ट यूज करनी है यह êmeirmा इसको जक़ी शाइक भी नाइस हने यह बोल्ट दिखाऊगा यहां पर टॉप भी में और इसी बोल्ट के सारे से हेल पर यहां पर कहां लगेगा वह जी लाइन ड्रागर करके हमें दिखानी है दोट पर की बोल्ट का डाइमटर टौट अ पर एककी तो 2 संटीमेटर यहां लिए जाएका अगर जासव के लिए ऊसके लिए यहां लिए यांद के लिए इसका पकड़ बनी रहन दोखरने न पर यहां पे रहेगा इधर कंक्रीट है जॉइंट अच्छा बन जाएगा अगर डायेक्ट मैंने करा हुआ है प्लेन बोल्ट है तो निकल भी सकता है कभी तीसले इसको क्या करना है बोल्ट बेंड कर देना है मोड देना लाश में दोनों साइड में दोको मोडा हुआ है यह फायता होता है कि उखणने नहीं पाएगा उसकी पकड अच्छी बनी रहेगी बॉंड बनी रहेगी एंकरेज और देखो और इसको जो कंक्रीट बलाक हुआ उसमें कंक्रीट का सिंबल दिखा देना का आप बतर living नत्त लाँ जिक रहेगी बन यहां पर लिखना यहां नीचे बन पड़ेगा यहां नीचे सब्सक्राइब क्रीट इस टील कॉलम यहां लिखना पड़ेगा टॉप इस टील कॉलम ओभी केस्ट में लेटर में लिखना आए इसको ध्यान रखना है अब बात करते हम साइड वी बोला हुआ बनाने के लिए लास्ट में कुश्चन में बोला हुआ है अब यहां पर पास जगह नहीं था तो आपने इस तरह से बना दिया अगर नहीं समझ में आयागा तो कमेंट कर देना किसी दिन फिर से इसको और वाले को रही से बता दूँगा आजाएगा क्लियर हो जाएगा अब साइड वालों का ऐसे किया हमने ये क्या हो गया ब्रेक लाइन होगा है कि अध्याइव में देखो कि मतलग कि यहां से चलो यहां तो एक बार यह देख लेते हैं यह दो को गशर प्लेट है क्लिट एंगल तो फुड़ा उपर तखाय की नहीं है तो वही चीछ हुआ कि गश्टे लेटक फ्लेटके साथ व्लियक यूज्ट किया हुआ है उससे थोड़ा बढ़ा है उसे लिए उसको थोड़ा उपर दढ़ा हूं और देखो सैड्स से देखूंगा तक दिखेगा मेरे साइड से देखो यहां से अगर मैं खड़ा होगे यहां से देखो क्या दिखेगा पूरी लंबाई एलिवेशन दिखेगा और कितना थिकने से कितना थीपनेस मेरा है वह चीज दिखेगा तो वह पर जाए यहां पर और यह वाली लाइन नहीं होने वाली है यह गलत है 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 यह पिवाली नहीं रहेगी यह गलत है कि चलो इस तरह से हो गया यह और गया सीधी-सीदी इसकी लाइन आजागी चोड़ाई कितना ही किसका इस चीज का ये जो एंगल हमारा जो आई सेक्शन यूज किया हुआ तो उसकी वीड़ कितनी थी ये था 250 mm कितना था 250 mm ता इसका वेड़ तो उतनी आनी वाली है और उसका पूरे कि यहां पर उपर हो सकते ब्रेक लाइन इसलिए यूश करते हैं कि ताकि हम दिखा सकते इसकी लंबाई ज्यादा है चोटे जगह हम दिखा रहा हुआ उतना जगह हमारे पास नहीं कि दिखा तक हो पूरा नीचे तक कनेट किया यह कंक्रीट ब्लॉक हो गया जैसे यहां पर कं बनेगा साइड में जब बनाएंगा जितना इसका जाएंगा इसको उलटा बना देता है तो आप लोगों को समझ में नहीं आता इसलिए आएसे बनाया मैंने किसी दिन बता दूगा अलग से चेंज करके अब क्या करना है इसका पूरा लेंध दिखने वाली आ है और यह बू कैसे बनाना वो चीज़े हम बताई चुकिए अभी और यहां पर लाइंड ड्रा करनी है तो यह ब्लॉक वाली लाइन और यह क्या है जो बोल्ट हमने यहां पर जॉइंट किया हुआ बोल्ट कर दिया हमने अब उसके वाद क्या करना है बेस प्लेट तो हो गया यह कॉलम हो करने पड़ेगा सथ तो क्या करना है यह यह वहां पर डॉट क्यों कि कितना की आफ में private करने की नहीं सकते हैं अब ड़ी में करने क्या आफ्ये divers म album के तब बनानिया में और यह वाला मारा वे वैली थिक्ने से वाले लाइन जो है जो हमें नहीं दिखुएगा यहां से खड़ए हो जाएंगे तो नहीं दिखेगा क्या है अब जैसे यहां में खड़ा निया हूं अब मेरे मेरा हाथ ते दिखने कैसा है तो उसको कैसे दिखाना नृइन दिखांग को सब्सक्राइब dotted line दोरा angle दिखा दिया किस तरह से किस तरह से हमने इसको connect कर दिया जो clit angle था उसको भी base plate के साथ connect कर दिया यह हमारा base plate हो गया यह concrete block हो गया इन सबसारी चीजों के दिखानी है और यह concrete block में base plate को connect करने के लिए हमने बोल्ट का यूज करना है बोल्ट का यूज कर दिया connect हो गया और यहीं पर इतनी ही ड्राइंग बनानी है 25 marks का होगा 25 marks का होगा अगर आपने साब साब पूरा बना दिया तो 20 से एबब मिलना ही है अगर साब सब बना दिया और फ्राइं लिखनी है जो डायमेंस सब्दम्हागा है जैसे घे दिखानी हो venom अधल होगा टाप लोग इसको खीच किधा में side में इसको दिखा सकते हों कि आपने hundred से कितना लिया हुआ है कौन सा बीर से ख्रशा का लेत कहा लिए कि तो ख़ल्य का बीर वार के प्लैज का बीर कि दिखा इश यह सब सारी चीज़ें दिखानी है इतनी सारी चीज़ें इसका कि अन्दर कुछ भी नहीं लिखना है जो यो भी लिखना है फीगर के बाहर लिखना है जैसे डामेंशन दिखानी है फीगर के बाहर दिखानी है फीगर के अंदर नहीं दिखाना है सारी डामेंशन बाहर दिखानी है एंगल का साइज लिख सकते हैं कि यह यहां पर लिखना पड़ेगा एरो एरो लेकर ले जाके चाहि जरूरी भी है तब ही समझ रहा यह क्या है हमारा rice क्या सकते हैं तो आप सफषर और यह झालिए यारा बेस प्लेट है इस प्रॉलेट है इस यह नहीं लिखना है यह कि निश्या नीचे हम लिए सकते हैं कि यह क्बहें हो गया ई और यह क्या है बेस्ट प्लेट हो गया कि यह सब चीज़ें आपर दिखा सकते हैं ठीक है आज के लिए इतना ही और अगर इसमें कोई दिक्कत हो रही हो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप लोग बता सकते हैं मैं फिर उस पर वीडियो बना दूंगा कि कहां से दि अ क्यों कर सकते हैं जो यह टो आपके लोग अगर देड़ा भीजि़र से नहीं कि अवाद देखव्ण का नहीं कि आपके हैं और में यह लुद्ट आपके साथ प्लेट कि अवाद दिए स्ट्ट आपके साथ दोज खर फिर जालत मैं कि अहां घूद आपके सब